भगवानपुर थाना क्षेत्र से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां थाना क्षेत्र का मोस्ट वांटेड अपराधी लगभग आधे दर्जन मामले का फरार अभियुक्त निर्दोष पासवान को गिरफ्तार करने में भगवानपुर थाना की पुलिस ने सफलता पाई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार थाना क्षेत्र के गाड़ा गांव निवासी शिवकुमार पासवान उर्फ सुनसुन पासवान का पुत्र प्रखंड क्षेत्र का मोस्ट वांटेड अपराधी नाम के विपरीत काम को अंजाम देने वाले अभियुक्त निर्दोष पासवान को गुप्त सूचना के आधार पर थाना अध्यक्ष मनीष कुमार सिंह व एसआई नवीन कुमार तथा अन्य पुलिस बल रविवार को दोपहर में गाड़ा गांव स्थित पुरानी पुल के पास से खदेड़ कर गिरफ्तार किया है। उसके पास से पुलिस ने लोडेड देसी कट्टा तथा थ्री फिफ्टीन का चार गोली भी बरामद किया है। उक्त अपराधी पर भगवानपुर तथा वीरपुर थाने में हत्या सहित आधा दर्जन अन्य मामले दर्ज हैं। थाना से प्राप्त जानकारी के अनुसार उक्त अपराधी पर भगवानपुर थाना कांड संख्या एक सौ छत्तीस बटे अठारह, कांड संख्या एक सौ इकतालीस बटे अठारह, कांड संख्या दो सौ उनचास बटे अठारह, वीरपुर थाना कांड संख्या एक सौ तीन बटे बीस तथा भगवानपुर थाना कांड संख्या अंठानवे बटे इक्कीस दर्ज है। उक्त अपराधी के खौफ से थाना क्षेत्र के उत्तरी पूर्वी भाग में दहशत कायम था। उसकी गिरफ्तारी से उक्त क्षेत्र के लोगों ने राहत की सांस ली है। बीएनपी न्यूज के लिए भगवानपुर से संवाददाता बमबम कुमार की रिपोर्ट।
एक फरारी अभियुक्त निर्दोष पासवान कई कांडों के फरार चल रहा था। इसको गारा पुल के पास से चार गोली और एक देसी पिस्तौल के साथ गिरफ्तार किया गया है।
मोस्ट वांटेड था सर क्या वो?
थाना का मोस्ट वांटेड था।
थाना का मोस्ट वांटेड था। गिरफ्तारी में सर कौन कौन थे?
गिरफ्तारी में हम थे, एसआई नवीन कुमार थे और थाना का बल था।
कोई सर गाड़ी भी बरामद की गई है।
गाड़ी नहीं है।